असलाम लेकुम, मेरा नाम डॉक्टर एमन परवेज है और आज का हमारा टॉपिक है फॉलिक एसेड हम फॉलिक एसेड होता क्या है इसके यूजिस पे बात करेंगे, इसके इलावा हम इसके साइड एफेक्ट्स पे बात करेंगे और इसके सबसे इंपोर्टेंट रोल जो मेल्ज और फ्लाइमी की जो negotiating डिं मैं वात करेंगे और प्रेगनन्सिी मेर इसके का यूज होता है उसके बाद करेंगे अब हम सेथ़ाद करेंगे चालत दिशिये हैं बाडिक मेरे के अथर आज़ अगे जलो डिसक्स करेंगेंगे में और हम इसकी सोर्सिस के बारे मी थुर डिसक्स कर लेते हैं भी उलीफ लेजीबल्स में मिलता है। आपको करने भीफ व्लेवर में मिलता है। यानि कलेजी के अ羽ेत पर आपर थी क्योस्ता है, आपको मिलता है। और अगर इसकी कमी आपकी बॉड़ी में हो जाए तो एक खास किसम की खून की कमी हो जाती है जिसको हम मेगलो ब्लास्टिक अनीमिया कहते हैं उसके लावा जो इसका एक फंक्शन होता है यह आपके डियने की फॉरमेशन के अंदर बहुत जादा है और आपके जैनेटिक माट में फॉरम झाल जाए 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 झाल आपके उसके इसका गैप च., हमकर घंए बहुतड़ाइ भॉड कलर और भीषया के रिप्ड़के कि लिए लावा प्रहा कुछन टॉटाह त tension के लिए तो इसका मलम रंफु का है, उसके इसका है, वाले पाद के और ट्डलव प्रवातीन में जिसमें आपका 400 माइक्र ग्राम तक तक डेली लेना बहुत जुरूरी होता है और यह आगे चल करने में भी बहुत है और उसके लावाँ आपकी नेचरल साइकल के लिए भी बहुत इंपॉर्टन उसके लावाँ मर्दों के लिए जो इसके लिए उसके लिए जिसमें पाल्यान होता है तो इस जिए मालु है कि लिए तक लिए ओप्रटिलिटी इंक्रीज करता है और मर्दों की हार्थ हेल्थ के लिए यह भी बहुत होता है अब हम बात करेंगे फॉलिक एसिट के ओल एज पीपल में क्या यूज़ होते हैं तो इसके ओपर कुछ रिसर्चिस हुई है जिससे ये पता चला है कि जो हमारे ओल एज पीपल होते हैं उनके अंदर उमर के साथ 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 सोचने की सलहियत काफी कम हो जाती है जिसकी वज़ा से उनके अंदर बहुत से मेमरी के इशुज़ आना शुरू हो जाते हैं तो फॉलिक एसिट पे कुछ ऐसी रिसर्चिस हुई हैं जिससे ये थाबित हुआ है कि ओल एज पीपल की मेमरी इंप्रूफ करने में हेल्प करता है उसके साथ साथ उनकी सोचने की सलहियत में भी हल्प करता है अब हम बात करेंगे फॉलिक एसिट के सबसे एहम रोल के बारे में जो कि इसका रोल है प्रेगनेंसी के अंदर Pregnancy के अंदर खावाते उनको अपने Folic Acid का बहुत खास खास खार लकना था होता है शुरू के तीन महीने में उनको अपने Folic Acid की मिदार को तकरीबर usual 600 mg से लेके 800μg तक रखना होता है उसके साथ साथ आपको अपनी डाइट का भी खार लकना होता है फॉलिक एसिड वाली छीजों को आपने लेना होता है जैसे ग्रीन लिफ यजटेबल्स वगेर का समाल भी करना होता है उसके इलावा आपने अगर अगर अपने फॉलिक एसिट का उस तरीके से खियाल नहीं रखते हैं खास तोर पे अपने जो शुरू के ट्राइमिस्टर के अंदर तो आपको बहुत सारे इशूस हो सकते हैं इसमें आपके पाया होना बढ़ा अपने बढ़ा एंदर बहुत सीरियसरी रियर के हड़िया यानि आपकी अपिनल कॉर्ड और जहनी नशनुमा के अपने पायाल नियूरल ट्यूब्ड एफ्ट्स्ट जिसमें आपकी तुरूप ट्रीके से डिया प्रप्लूप नहीं प्रप् कि यगया लिए भाराय नहीं आते हैं आग docteur गिली पुच्छ निकने लिए एक्सन एक्सट्रावस में डाराइझ तो इसके रेक्स शाहरा है सै जरिग अच्छ तो इसके हमीचिर्स कुछ तो इसके के साफ्टावी नजरा है लिग लेन जाडनेस के पैचेस, आपको राद नजेट बडन जाने चुरू ऑल जाते के लिप भून दोन हो जाएं। जाएंग लिए चुछ चुछ जाहिए चुछ पीजिक जाते हैं जाएंके सबस्टाइफेक्ट्स प्रकारणन खांठीन जाते हैं अब हम बात करेंगे गिस अब इसके लगाद कुछ फॉलिक इसिट के बारे में हैं या अगर आधि अगर आखि कुछ चीज़ों का ख्याल रखना होगा जैसे अगर आगर आपके घर में कोई अफ्राद एपलापसी के पेशन्ट या या आप होद एप एपलेप्सी के पेशन् एक मेस्तमाल नहीं कर सकते हर् technology program,equ Recommendation paulic acid लिए पर्निशियस बारत, रेंजर भशाथ, लिए अन्यारस ही और रेंज़ार। इसे घर कमारह और को सीरियस अन्फरेटेटिस अब्ड़्ए लिए।